देश में इन दिनों सरकारी उक्वों को निजी हाथों में दिये जाने की चर्चा खूब होती है विपक्ष के नेताओं के पास इसकी एक लंबी चौड़ी लिस्ट है जो अलग-अलग मंचों पर जनता को दिखाते रहते हैं उधर सरकार पर भी इसका कोई असन नहीं परता और वो भी अपना काम लगातार जारी रखे हुए जिससे निजी करण वाली लिष्ट लगातार बढ़ती जा रही है इसके पीछे सरकार का भी तर्ग है कि अगर किसी चीज से देश की आय में ब्रद्ध हो रही है तो ऐसा क्यों ना किया जाए तो विपश्ट की तरफ से खास तोर से कॉंग्रेस की तरफ से अकसर ये कहा जाता है कि जो कॉंग्रेस ने इतने सालों में बनाया वो बीजेपी अब बेच रही है ये तो थी राजनेतिक बात लेकिन आज हम इस मुद्धे पर इसलिए बात कर रहे हैं कि देश का पहला फाइप इस्टार होटल जिसे देश के पहले प्रधान मंतरी जवाहला नहरू ने बनवाया था जिस होटल में नहरू ने अपने हाथों से पेर लगाये थे जिसे आज भी देश की राजधानी दिल्ली की शान कहा जाता है वो अशोव होटल अब बिकने जा रहा है सरकार ने इसे आपरेट, मेंटेंड, डिपलप यानी OMB मॉडल के तह साथ सालों के लिए पट्टे पर देने का फैसला किया है साथी PPP मॉडल के जरिये होटल की 6.3 एकड अतरित जमीन को कॉमर्सियल परपच के लिए बेचा जाएगा जिसमें इसके नए सिरे से विकास पर 450 करोड के खर्च का अनुमान है अभी अशोव होटल का मालिकाना हग सरकारी कमपनी ITDC के पास है आगे OMD मॉडल के जरिये इसे पट्टे पर दिया जाएगा इसके तहट प्राइवेट पार्टनर को इसका नए सिरे से विकास करने की अनुमती होगी दावा किया जा रहा है कि इसे दुनिया के जाने माने हायरीटेज होटल की तरज पर विक्सित किया जाएगा इसे प्राइवेट पार्टनर ऑपरेट करेगा होटल के पास इसे 6.3 एकर जमीन पर 600 से 700 प्रीमियम सर्विस अपार्टमेंट बनाये जाएंगे इनसे डिजाइन, बिल्ड, फाइनेंस, ऑपरेट एंड, ट्रांसफर मॉडल के जरिये कमाई होगी ये तो थी अभी की बात लेकिन हम आपको इस होटल का निर्माड कैसे हुआ ये भी बताते हैं दरासल साल 1955 में ततकालीन प्रधान मंतरी जवाहला नहरू युनिसको के एक कारिक्रम में हिस्सा लेने फ्रांस की राजधानी पैरिस गए हुए थे नहरू ने युनिसको को अगली कांफरेंस भारत में करने के लिए नियोता दे दिया प्रधान मंतरी ने नियोता तो दे दिया लेकिन उस वक्त तक भारत में एक भी फाइप इस्टार होटल नहीं था जहां विस्वर से आने वाले गिष्ट को ठहराया जा सके ऐसे में नहरू ने पांस इतारा होटल बनाने की ठानी जिसे 1956 में बनाया गया इस तरह से देश का पहला फाइप इस्टार होटल अस्तितु में आया मुंबाई के आर्किटेक्ट बी आई डॉक्टर को इसकी डिजाइन और निर्माड की जिम्मेदारी सोपी गई थी महरू खुद इसके काम पर बारीकी से नजर रखते थे वो अकसर घोडे पर बैठ कर इसका कामकाज देखने पहुच जाते थे इस होटल में 550 कमरे और 161 सूइट्स हैं होटल में करीब 1000 करमचारी काम करते हैं जिसके रोजाना के संचालन में करीब 35 लाक रुपे का खर्च आता है 1960 के दसक में इसे बनाने में 3 करों रुपे खर्च हुए थे आपके मुझसे बस निकले इसके पहले मैं आपको बता दूँ कि उस समय देश में सोने की कीमत करीब 90 रुपे प्रती तोला हुआ करती थी और आज सोने की कीमत करीब 50 लुपे तोला है अब आप वोटल बनने में आये की खर्च का तुला आज के समय से करेंगे तो आपको ज़्यादा आसानी होगी जब आशोख होटल का निर्माड हुआ था तब भी कई रियास्तों ने इसके निर्माड में सहयोग किया था लेकिन इस पर नियंतर्ण सरकार का ही रहा लेकिन अब इसका विस्तार होने जा रहा है तब ये निजी हाथों में जा रहा है खेर इस मुद्दे पर राजनीत होनी तय है, बात वही है कि इस तरह से सरकारी उप्रमों को निजी हाथों में देना क्या सही है, हर चीज के अपने तर्फ होते हैं, हानिलाब भी देखा जाता है, तो भावनाओं को भी नजन अंदाज नहीं किया जा सकता। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रहे हैं, तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें।